हेलो डियो स्टूडेंट असी प्लस वंजमाती कहाणी गोई जो के प्रेम्प्रकास चीदी शाहका रचना है बारे पढ़ चुक्के हां अते हूं नेक्स्ट बेटा असी इस कहाणी दा सार लिखना है इस सार असी अपनियां कापियां दूपर नोट करना है ओके बेटा सब तो पहला असी इसता प्रशन रीड करांगे गोई कहाणी दा सार अपने शब्दा विच लिखो नेक्स पेटा उत्तर उत्तर दी शुरुआत करन तो पहला देखो जो परसांगदियां से कॉमन लाइन्स लिखते हैं ओही लिखनी आने गोई कहाणी साड़ी आई एससी बोर्ड वल्लों निर्दारत कुस्तक कथा संगम विच दर्ज है जो के प्रेयें पर कास चीदी कलमदी रचना है इस तो बार बेटा नेक्स साड़ी आनाई जाएड हुए ने विशे नास बन देत के जो इस कहाणी विच लेखक ने ब्यान करन दी कोशिच कीती है उन अपनी बुक दे उपर देखो पेज नंबर स्तारा इत्त देखो बेटा जित्ते लेखक बारे दसे आगया उदेवेचे लाइना तुसी अंडरलाइन करो एहे कहाणी एक पासे शेहरी मद वर्ग दे दिखावे वाली जिन्दगी अते दुझे पासे पेंडू जीवन दी सित्ती साधी जिन्दगी दे अंतर विरोधा विचों पैदा होए तनानू दस्ती है हुझे लाइना असे सी विशे विच एड कर दियाने इस कहाणी विच लेखक ने एक पासे शेहरी मद वर्ग दे दिखावे वाली जिन्दगी अते दुझे पासे पेंडू जीवन दी सित्ती साधी जिन्दगी दे अंतर विरोधा विचों पैदा होए तनानू पेश कीता है हुझे थे बेटा जो शेहरी वर्ग दे दिखावे वाली जिन्दगी उसनू लेखक ने बलविंदर दे पाताराई पेश कीता है ते पेंडू जीवन दी सित्ती साधी जिन्दगी नू बापू दे बकतावर दे रेंस हैं दे तोत्रीक्या राही पेश करन दी कोशिश कीती ह ठीके हुझे इस तो बेटा नेक्स पेरा देखो कहानी दा इस कहानी दा मुख पातर पकतावर है ओ फॉझ वेच सीनियर कैप्टन है अते मेजर बननवाला है ओसती पतनी दा नाम बलविंदर है अते पुत्तर दा नाम जांग बहादर सिंग उरफ जंगी है ओसता पिंड बकतावर दे पुत्तर दा जनम होया सी उसे दिन ही उस दी बेपे दी मौतो इसी पर हर साग कार विच उस दी बेपे दी बरसी दी बजाये उस दे पुत्तर दा जनम दिन मनाया जानदा सी उन्हेते बटा की रिस्या गया है कि इस कहानी विच एक अजीब गाल्प जो सी कि ज इस दिन बक्तावर दे पुत्तर जंगी दा जनम देन उन्दा सी, उसे दिन ही उसी बेबे दी मौतों इसी, पर हार साल कारविच बेबे दी बर्सी दी थांते उस दे पुत्तर दा जनम देन मनाया जान्दा सी। इसे लिए बक्तावर सौ मीन पहाडी ते मैदानी सफर तै करके डिफेंस कलोनी विच आपनी कोठी विच पहुंचिया सी। उसनों जादाया की बेबे दी मौत उपरंत जादो बापो नू अपने नाल ले आया सी। ता कारविच एक तनाजया पैदा हो गया सी। उने से तरहीं लेखर बक्तावर जो के सौ मीन पहाडी ते मैदानी सफर तै करके अपने पुत्तर दे जनम देंदे मौके दे कार पहुंचदा है। तो वेखदा है कि उससी पतनी बलविंदर उत्तर दे जनम देंदियां त्यारियां वेच रुज्जी होई सी। पर उठक्यां उन करके आंग पसार के पिछले कमरे विच जाके सौ मौन जानदा है। तो स्वेले जदो उसी नजर अपने गैरेज विच पए बापू पर पैंदी है। तो उसनों जाद हुंदा है कि जदो उसी बेबे दी मौत हो जन्दी है। ता अपने बापू नों अपने नल जदो शैर ले आंगा है। तो उन दे करवे चेक तनाजय पैदा हो जन्दा है। नेक्स देखो बेटा। क्योंकि ओ उस वेले किराये दी कोठी वीच रहन दे सान। अथे जदो में बापू बाहरों आओदा ता बलविंदर अपनी नौकराणी बिमला नू आख के शीशे वांग लिश्क दे फर्श उत्ते पोच्चा मरवा दिन्दी सी। उसी इस सफाई पसंदी तो खिजके एक दिन बकतावर ने उस नाल चगड़ावे कीता सी। होन बलविंदर जो के शेहर दी रैंड वाली सी, दुझे पासे बापू पेंड़ दा जंपल सी, ते बलविंदर नू बापू दा रैंड सेंदा तो तरीका बिल्कुल पसांद नी सी। एसे तना जोदों किते वी बापू बाहरो होंदा ता बलविंदर अपनी नौकराणी बिमला नू आखे दुबारा फ़र्शिद उपर पोच्चा लगवाँदी सी। ते एह कल बक्तावर नू बिल्कुल पसांद नी आउंदी सी, एसली दोहां पती पतनी विचकार चगड़ावी होया सी। नेक्स बेटा, पर बाद विच उस दे पेक्यां दे पाए रोब नू वेखके बक्तावर नू अपनी गलती दा ऐसास होया। के उस माडे जाट दे पुत्तर नू अमीर कार दी कुडी दा हात कबूल नहीं करना चायदा सी। क्योंके इस तो पहलना उन्ना दे व्यावेले वी बल्विंदर दे माप्या ने आपनी अमीरी दा विखावा कीता सी। ते बक्तावर दे प्योधी ग्रीपी नंगी कीती सी। फिर यसी तने जदो दोहां पती पतनी विचकार चगडा पैदा है। ता बल्विंदर दे पेके परिवार वाले आउंदी हन। उन ता जोना दे चगडे नू हाल कार सकन। पर जदो ओह बक्तावर दे पर रोब काँदे हन। तो उसमे बक्तावर न अपनी गल्ती दा असास उन्दा है। कि उसनू अमीर कराने दे कुडी नाल व्या नई करना चाहिदा सी। क्योंके जदो उनना दोहां दा व्या होया सी। उसवेलेवे बल्विंदर दे माप्योंने आपनी अमीरी जो विखाई सी ते बक्तावर दे प्योधी गरीबी नू नंग्यां किता सी। नेक्स देखो बेटा। एथों तक के बक्तावर नू हमेशा आपनी कुडी दे रोब एठा रखन लई। उस्ताकार कालीन फरनीचर तेर सोई दे समानल पर दिता सी। अते अपने दोते जंगी दे जनम दिन दे मौके दे बल्विंदर दे नाम एक प्लाट कर दिता सी। ते उस्ते प्लाट वेची उनना दी कोठी बनी होई सी। सो एही कारण सी के बापकूने जदों पहला इस प्लाट वेच अपनी मर्जी दा मकान बनवाया सी। तम बल्विंदर ने उह मकान अपनी मर्जी दी कोठी बनवानले टुहा दिता सी। होन जो बल्विंदर दे माबाप सन। उपकतावर नो अपनी ती दे रोब एठा रखना चौन दे सन। इसले उनना ने कलीन, फर्नीचर, सोई दा सारसमान बल्विंदर नू दिता सी। ते जदों जंगी दा जनम देन सी। उस वेले बल्विंदर दे नापजेक प्लाट वी गार दिता सी। उससे प्लाट वेची आजो नादी कोठी बनी होई सी। ते एही कारण हुन्द है कि पहना जोदों बापू इस प्लाट वेच अपनी मर्जी दा मकान बन वाँदा है। तब बल्विंदर उस बने होई मकान नो टुआ दों दी है। ता जो अपनी मन मर्जी दी कोठी इस प्लाट वेच बना सके। ओके बिटा पहले तुस्से यह थे तक जो सड़ा हाफ सार हो गया है। इसनों अपनी कॉपीज अपर भी नोट करना है। रीड भी करना है। ठीक है। और नेक्स सारसी नेक्स वीडियो विच कराना है। ओके बच्चे थेंक यू।